आपने अक्सर शाकाहारियों और मासाहारियों के बीच होने वाली बहस जरूर सुनी होगी मासाहारी कई बार शाकाहारियों को घास खूस खाने वाला बताते हैं जबकि शाकाहारी लोग मासाहार करने वालों को जानवरों पर अत्याचार करने वाला कहते हैं वैसे दुनिया के जादातर देशों में लोगों को अपनी मर्जी से भोजन करने की पूरी सोतंतरता है लेकिन इन में से मासाहार यानि नौन वेज फूड खाने वालों की संख्या सबसे ज्यादा है Friends of Earth नामक संस्था के मताबिक दुनिया भर में सिर्फ 50 करोड लोग ऐसे हैं जो पूरी तरह से शाकाहरी हैं यानि वेजिटेरियन से यानि 740 करोड की आबादी वाली दुनिया में आप शाकाहरीयों को अल्प संख्यत भी कह सकते हैं Friends of Earth संस्था ने 2014 में एक मीट एटलस जारी किया था जिसके मताबिक दुनिया भर में सबसे ज्यादा शाकाहरी लोग भारत में रहते हैं भारत की 31 पृतिशत जनसंख्या शाकाहरी है भारत में भी हर व्यक्ति को अपना भोजन चुनने की आजादी है और हम इस आजादी का पूरा समर्थन करते हैं लेकिन अमेरिका की National Academy of Sciences के एक नए रीसर्च के मताबिक अगर पूरी दुनिया में शाकाहर को बढ़ावा मिले तो धरती को ज्यादा स्वस्थ, ज्यादा ठंडा और ज्यादा दौलत मंद बनाये जा सकता है फिलाल दुनिया में तीन तरह का भोजन करने वाले लोग हैं पहले जो मासाहर करते हैं यानि नौन वेजिटेरियन्स हैं दूसरे जो शाकाहरी हैं यानि वेजिटेरियन्स हैं और तीसरे वो लोग हैं जो शाकाहरी हैं और जानमरों से प्राप्त किये जाने वाले प्रोडक लाक मौतों को टाला जा सकता है और अगर लोग दूद और दूद से बने उत्पादों का सेवन भी बंद कर दें तो हर साल करीब 80 लाक लोगों को मरने से बचाए जा सकता है हलांकि ऐसा करना काफी मुश्किल का है भोजन में मासाहार की मातरा कम करने से दुनिया भर में हर साल करीब 66,73,000 करोड रुपे बचाए जा सकते हैं जबकि ग्रीन हाउस गैसिस के एमिशन में कमी आने से 33,36,000 करोड रुपे की बचत होगी रिसर्च के मताबिक इस पहल से सबसे जादा फायदा विकास शील देशों को होगा स्टेडी के मताबिक कम कैलरी वाला भोजन करने से मोटापे की समस्या कम होगी और लेटिन अमेरिका सहित पश्चमी देशों में पबलिक हेल्थ पर होने वाले खर्च में कमी आईगी जबकि फल और सबजियों का उत्पादन बढ़ने से भारत सहित डक्षन एश्याई देशों की अर्थ विवस्था को जबरदस्थ फायदा होगा लेकिन ये सब कुछ इतना आसान भी नहीं है क्योंकि ऐसा करने के लिए फल और सबजियों के सेवन में 25 परतिशत का इजाफा करना होगा जबकि रेड मीट के सेवन में 56 परतिशत की गिरावट लानी होगी यानि दुनिया के हर इंसान को 15 परतिशत कम कैलरीज लेनी होगी इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप एक दिन में 2000 कैलरीज वाला भूजन करते हैं तो आपको 1700 कैलरीज तक का भूजन करके रुख जाना होगा मासाहार आपकी सेहत के लिए कुछ हद तक फायदेबंद हो सकता है लेकिन धर्ती की सेहत के लिए मासाहार बिलकुल भी फायदेबंद नहीं है और हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि मीट प्रोड़क्स के उत्पादन के दौरान जो एमिशन होता है वो दुनिया में होने वाले कुल एमिशन का 20 प्रतिशत है ये दुनिया भर के वहन, हवाई जहाज, ट्रेंस और परिवहन के दूसरे साधनों से होने वाले कुल एमिशन से भी ज्यादा है एक अनुमान के मताबिक जानवरों को पालने के लिए उन्हें जो भोजन दिया जाता है वो अगर इंसानों को मिलने लगे तो दुगने लोगों का पेट भर सकता है एक किलो पॉक के उतपादन के लिए करीब आठ किलो भोजन जानवर को दिया जाता है जबकि एक किलो चिकन तयार करने के लिए एक मुर्गे को साड़े तीन किलो अनाज खिलाना पड़ता है इसी तरह मीट प्रोड़क्ट्स को खाने की टेबल तक पहुँचाने में सबजियों के मुकाबले 100 गुना ज्यादा पाने का इस्तेमाल किया जाता है आधा किलो आलो उगाने में 127 लीटर पानी लगता है जबकि आधा किलो मास का उतपादन करने के लिए 9000 लीटर से ज्यादा पानी बरबाद होता है जबकि आधा किलो गेहु का आटा बनाने में 681 लीटर पानी का इस्तेमाल होता है एक किलो मास के उत्पादन से जो एमिशन होता है वो तीन घंटे तक कार चलाने से होने वाले एमिशन के बराबर है मीट प्रोड़क्स के उत्पादन के लिए जानवरों को बड़ी संख्या में पाला जाता है और इसके लिए धेर सारा अनाज, जगा और पानी की जरुवत होती है फ्रेंड्स ओफ अर्थ नमक संस्ता के मताबिक मीट प्रोड़क्स पैदा करने के लिए हर साल करीब 6 लाख हेक्टेर जंगल काट दिये जाते हैं ताकि उस जमीन पर जानवरों को पाला जा सके ये जमीन यूरोप के देश बेलजियम से दुगने आकार की है 400 ग्राम मास के उतपादन के दौरान करीब 40 किलो ऐसे पदार्थ पैदा होते हैं जो ग्राउंड वाटर को विशैला बनाते हैं दुनिया में उपलब्द 70% फ्रेश वाटर क्रशी में इस्तिमाल होता है और इसमें से एक बहुत बड़ा हिस्सा मीट उतपादन के लिए होने वाले पशू पालन पर खर्च होता है अगर लोग खाने में शाकाहार को ज्यादा जगा देने लगेंगे तो जानवरों को पालने में इस्तिमाल हो रही 160 करोड हेक्टेर जमीन मुक्त हो जाएगी ये भारत के कुल क्शेतरफल से भी दुगनी जमीन है एक अमेरिकी साल भर में ओसतन 122 किलो मीट प्रोड़क्स खा जाता है विजिटेरिन सोसाइटी नमा के एक संस्था के मताबिक बिटेन में मासाहार करने वाला हर व्यक्ती अपने पूरे जीवनकाल में ओसतन 11,000 जानवर खा जाता है कुल मिलाकर अगर विज्ञानिक रिपोर्ट्स को अधार बनाया जाए तो ये कहना गलत नहीं होगा कि हफते में सरफ एक दिन के लिए शाकाहार को अपना कर भी धर्ती को बचाने के दिशा में बड़ा कदम उठाया सकता है क्योंकि मासाहार कम होने से ग्लोबल वामिंग में कमी आएगी और धर्ती के वातावरान को ठंडा बनाने में मदद मिलेगी उमीद है कि हमारे इस विशेशन ने आपकी आखे खोल दी होंगी और अब आपको हरी सबजियां और फल ज्यादा अच्छे दिखाई दे रहे होंगे हलाकि हम यहाँ यह बात जरूर कहेंगे कि आपको किस तरह का भुजन करना है यह फैसला लेने का अदिकार सिर्फ आपका है और हम आपके इस फैसले का पूरा सम्मान करते हैं